Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके लिए सिंगल कलर में एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लेकर के आई हूँ, जो कि ड्रॉप डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो फंदे डाले जाते हैं, वो ऑड नंबर में डाले जाते हैं। यहाँ पर मैंने 15 फंदे डाले हैं। डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो में पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद जो दूसरा फंदा है और तीसरा फंदा, इन दोनों के बीच में जो गैप है, यहाँ सिलाई डाल करके एक फंदा हम बना लेंगे। ये थोड़ा लूज़ बनाएँगे, इस तरह सिलाई के आगे ऊन करेंगे और फिर से एक फंदा उसी जगह से उसी गैप में बनाएँगे। इस तरह से एक फंदे से ये तीन फंदे हो जाएँगे और फिर इसी फंदे को पीछे से हम एक सीधा बुन लेंगे। इस तरह से एक फंदे से चार फंदे बन जाएँगे। फिर ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे और फिर ऊन पीछे करेंगे। ये जो दो फंदों के बीच में गैप होगा, उस गैप में हम सिलाई डाल करके एक फंदा बुनेंगे, ऊन आगे करेंगे, फिर उसी गैप से एक फंदा बुनेंगे, लेकिन फंदा ढीला रखेंगे। तीन फंदे हो गए हैं एक फंदे से, और ये पीछे से सिलाई डाल करके एक सीधा फंदा बुन करके एक फंदे से हम चार फंदे बुन लेंगे। फिर ऊन आगे करेंगे, इसी तरह से बुनेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, उन पीछे करेंगे, दो फंदों के बीच के गैप में सिलाई ऐसे डाल करके एक फंदा सीधा बुनेंगे, थोड़ा ढीला बुनेंगे, ऊन आगे करेंगे, फिर उसी गैप में सिलाई डाल करके एक फंदा बुनेंगे सीधा, तो ये तीन फंदे हो जाएँगे और फिर उसी फंदे को पीछे से एक सीधा बुन लेंगे। इस तरह से एक फंदे से चार फंदे बन जाएँगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, एक फंदा उल्टा बनाना है और एक फंदे से चार फंदे बनाने हैं। लास्ट में एक फंदा बचेगा जिसको कि हम उल्टा बुन लेंगे, आगे ऊन करके एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, एक फंदा उल्टा बनाना है और एक फंदे से चार फंदे इस तरह से बनाने हैं। डिज़ाइन की सेकंड रो में पहला फंदा हम जो है वो स्लिप कर लेंगे, ऊन पीछे ही रहने देंगे और ये जो एक फंदे से चार फंदे बनाए हैं हमने, एक से जो चार फंदे बने इसमें पहला वाला फंदा हम सीधा बुन लेंगे और इसके बाद ऊन आगे करके ये तीनों फंदे हम स्लिप कर लेंगे। फिर उन पीछे करेंगे, ये एक फंदा हमने आगे से उल्टा बिना था इसलिए इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे और इसके बाद जो चार फंदे हैं उनमें का पहला फंदा एक सीधा बुन लेंगे। इस तरह से दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, ऊन आगे करेंगे और तीन फंदे हम स्लिप कर लेंगे। जो एक से चार बनाए थे उसमें तीन फंदे स्लिप कर लेंगे। फिर उन पीछे करेंगे, एक उल्टा वाला फंदा सीधा बुनेंगे, एक चार फंदों में से पहला फंदा सीधा बुनेंगे और इसके बाद ऊन आगे करके तीन फंदे हम स्लिप कर लेंगे। फिर ऊन पीछे ले जाएँगे, एक फंदा उल्टा वाला सीधा बुनेंगे, एक फंदा चार फंदों में जो बनाए थे उनमें से एक फंदा सीधा बुनेंगे, ऊन आगे करके तीन फंदे स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है।
लास्ट में तीन फंदे स्लिप करने के बाद हमारे पास एक फंदा बचेगा, इसको हम उल्टा बिन लेंगे। इस तरह से हमारी रो कंप्लीट हो जाएगी। अब हम डिजाइन की थर्ड रो पर हैं, जो कि राइट साइड से है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद जो तीन फंदे हमने स्लिप किए थे उन तीनों फंदों को भी हम स्लिप कर लेंगे। ये तीनों फंदे हम इस तरह से स्लिप कर लेंगे। इसके बाद ऊन आगे करके एक फंदा उल्टा बिन लेंगे और इसके बाद ऊन पीछे करेंगे। तीनों स्लिप किए हुए फंदों को इस ये जो एक फंदा हमने बिना है उसके ऊपर से स्लिप कर देंगे। ये इस तरह से एक ड्रॉप बन जाएगी। ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बिनेंगे, एक फंदा हम उल्टा बिन ही रहे थे उसी फंदे को उल्टा बिनेंगे, ऊन पीछे करेंगे, तीनों फंदे जो स्लिप किए हुए हैं तीनों फंदे इनको स्लिप कर लेंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बिनेंगे, ऊन पीछे करेंगे, तीनों फंदे जो हैं स्लिप किए हुए उनको इस एक फंदे के ऊपर से उतार देंगे। तो ये चार फंदे थे, एक फंदे से चार फंदे बनाए थे, वही तीन फंदे हम जब स्लिप कर देंगे तो ये एक फंदा बच जाएगा। हमें एक ही फंदा चाहिए था, तो एक फंदा हमें मिल जाएगा। फिर ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, ये तीन फंदे स्लिप कर लेंगे, ये ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। ये जो उल्टा हमने बनाया है ये एक फंदे से जो चार फंदे थे उन्हीं में तीन फंदे हमने स्लिप किए हैं और एक फंदा उल्टा बनाया है। उनको पीछे करेंगे और ये तीनों जो स्लिप किए हुए फंदे हैं इनको इस एक फंदे के ऊपर से स्लिप कर देंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। एक फंदा ये पहले उल्टा बनाएंगे, उन पीछे करेंगे, तीन फंदे हम स्लिप करेंगे, फिर उन आगे करके एक फंदा उल्टा बनाएंगे। जो तीन फंदे उल्टे ये स्लिप करने के बाद उल्टा बनाएंगे उसके ऊपर से इन तीनों फंदों को स्लिप करना है। ये जो तीन फंदे स्लिप करने के बाद बनता है फंदा उल्टा वाला, उसके ऊपर से ये फंदा स्लिप करना है। उसके पहले हमें ये फंदा पीछे करना है, इस ये ऊन पीछे करना, ऊन पीछे करने के बाद ये तीनों फंदे हम इसके ऊपर से ये एक दो और ये तीन, तीनों फंदे एक फंदे के ऊपर से स्लिप कर देंगे। फिर ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे स्लिप करेंगे, ये तीनों फंदे हमने स्लिप कर लिए, ऊन आगे किया, एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे करेंगे और इन तीनों फंदों को जो स्लिप किए हुए फंदे हैं, हैं उनको एक फंदे के ऊपर से ये स्लिप कर देंगे। इस तरह से ये ड्रॉप डिजाइन बन करके तैयार हो जाएगी। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। फोर्थ रो में जो कि रॉन्ग साइड से है, पहला फंदा हम स्लिप करेंगे। इसके बाद जो तीन फंदे उतारे गए हैं, स्लिप किए गए हैं एक फंदे से के ऊपर से, उस फंदे को हम एक उल्टा बुनेंगे। उसके बाद वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। एक उल्टा एक सीधा, इस तरह से हमें बनाना है। जो तीन फंदे स्लिप किए गए हैं उस वाले फंदे को हमें उल्टा बुनना है और दूसरे फंदे को हमें जो आगे से उल्टा बुनते हैं उसको सीधा बुनना है। एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। उल्टा फंदा वो हमें बनाना है जो तीन फंदे स्लिप किए गए हैं एक फंदे के ऊपर से, उस फंदे को हमें उल्टा बनाना है और दूसरा जो आगे से उल्टा बिना गया था उसको हमें सीधा बनाना है। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। फोर रो बना लेंगे तो एक बार ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ फोर रो बना करके एक बार हमने डिज़ाइन कंप्लीट कर ली है, लेकिन अब जब हम डिज़ाइन बनाएंगे तो डिज़ाइन की जगह चेंज हो जाएगी। इस उसके लिए हमें फिर से फोर रो बनानी पड़ेंगी। इस बार जो ये डिज़ाइन है इस जगह पर हमें उल्टा फंदा बिनना है और उल्टे फंदा की, की जगह पर हमें डिज़ाइन बनानी है। यहाँ पर मैं आपको बना करके दिखाती हूँ कि किस तरह से हम डिज़ाइन की जगह चेंज करेंगे। जब हम दोबारा डिज़ाइन शुरू करेंगे तो उसकी फर्स्ट रो में क्या करेंगे, हम सबसे पहला फंदा स्लिप करेंगे। इसके बाद ये पहले ही फंदे पे हमने डिज़ाइन बनाई थी, लेकिन इस बार हम ऊन आगे करके पहला फंदा उल्टा बनाएंगे। पहला फंदा उल्टा बनाएंगे और इसके बाद वाले फंदे पे डिज़ाइन बनानी है। तो इस फंदे के बाद जो गैप है यहाँ पर हम डिज़ाइन बनाएंगे। एक फंदा हम सीधा लेंगे, थोड़ा ढीला लूप लेंगे, ऊन आगे करेंगे, फिर उसी जगह पर हम एक सीधा फंदा लेंगे। एक फंदे से तीन फंदे हो जाएंगे और फिर उसी फंदे को हम पीछे से सीधा बुन देंगे तो एक फंदे से चार फंदे बन जाएंगे। फिर हम ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन पीछे करके दो फंदों के बीच गैप में सलाई डाल करके एक फंदा सीधा बुनेंगे, ढीला ऊन आगे करेंगे, फिर उसी जगह पे एक फंदा सीधा बुनेंगे और उसके बाद एक फंदा उसी में सीधा पीछे और बुन लेंगे। इस तरह से हमें पूरी रो बनानी है। डिज़ाइन की सेकंड रो में पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, ऊन पीछे करेंगे, जो फंदा हमने आगे से उल्टा बुना है उसको सीधा बुनेंगे। इसके बाद जो एक फंदे से चार फंदे बुने हैं उनमें जो पहला फंदा है उसको हम सीधा बुनेंगे और उन आगे करके जो तीन बचे हुए फंदे हैं उनको हम स्लिप कर लेंगे। फिर उन पीछे करेंगे, जो उल्टा फंदा बिना हुआ है उसको हम सीधा बुनेंगे। जो एक फंदे से चार फंदे बने हैं उनमें पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे, ऊन आगे करेंगे और तीन फंदे स्लिप कर लेंगे। फिर ऊन पीछे करेंगे, फिर इसी तरह से बुनेंगे। एक फंदा सीधा जो उल्टा बनाया गया था, दूसरा फंदा सीधा जो कि चार फंदों में से पहला फंदा है, ऊन आगे करके तीन फंदे स्लिप करेंगे। इस तरह से हमें पूरी रो बनानी है। ये डिज़ाइन की सेकंड रो है और रॉन्ग साइड से है। अब हम डिज़ाइन की थर्ड रो पर हैं। पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, ये स्लिप कर लिया फंदा, इसके बाद ऊन आगे करके इस दूसरा फंदा जो उल्टा बिना था उसको उल्टा ही बिनेंगे, ऊन पीछे करेंगे। जो तीनों स्लिप किए हुए फंदे हैं तीनों को स्लिप कर लेंगे, ऊन आगे करेंगे। जो स्लिप करने के बाद वाला उल्टा फंदा है उस फंदे को उल्टा बिन लेंगे, ऊन पीछे करेंगे और तीनों स्लिप फंदे जो स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको उस फंदे से उतार देंगे। फिर ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बिन लेंगे, ऊन पीछे करेंगे, तीन फंदे, ये तीन फंदे हैं, तीन फंदे हम स्लिप कर लेंगे, ये तीन फंदे स्लिप कर लेंगे, ऊन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बिनेंगे। अब जो ये उल्टा फंदा बिना है इसके ऊपर से तीनों फंदे जो स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप कर लेंगे। इस तरह से एक ड्रॉप बन जाएगी। फिर उन पीछे करेंगे, उन पीछे पहले ही कर लिया था हमने, उन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बिनेंगे, उन पीछे करेंगे, तीनों फंदे हम स्लिप करेंगे और इसके बाद ऊन आगे करके एक फंदा उल्टा बिनेंगे, ऊन पीछे कर लेंगे और ये तीनों फंदे जो हैं इसके ऊपर से स्लिप कर लेंगे। एक फंदे के ऊपर से जो उल्टा बिना है तीन फंदे के बाद उसके ऊपर से स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ये हमारी डिज़ाइन की थर्ड रो है और राइट साइड से है। अब हम डिज़ाइन की फोर्थ रो पर हैं। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद हमने आगे से उल्टा बनाया था, वो फंदा हमें सीधा दिखाई दे रहा है, उस फंदे को सीधा बिन लेंगे, उन पीछे करेंगे। जो फंदा तीन फंदे से एक करके बनाया गया है उस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे और जो उल्टा आगे से बनाया गया है उसको सीधा बन लेंगे। इस तरह से हमें एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा फंदा बनाना है। जो तीन फंदों से एक फंदा किया गया है उसको हमें उल्टा बिनना है और जो आगे से उल्टा बिना था वो सीधा बनना है। इस तरह से हमें पूरी रो बनानी है। यहाँ मैंने आठ रो बना करके दो बार डिज़ाइन कंप्लीट कर ली है। ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है और आप इसे किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं जिससे कि आपको मेरी वीडियो सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए और आपको मेरा डिज़ाइन को समझाने का ढंग पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपनी सहेलियों के साथ शेयर करें। थैंक्स।